बहुत-बहुत स्वागत है आपका भारत की सबसे बड़ी एजुकेशनल प्रेटफॉर्म अन अक्याडमी पे मैं अभिशेप मिश्रा आपका स्वाधत करता हूं दो खुशूरत लाइन के साथ ये आसमान का इशारा है कि कल का सूरस तुम्हारा है ये दो सुद्धर लाइन के साथ मैं आप आज की क्लास का आगास करता हूं केमिस्ट्री 101 हमारा एक प्यारा सा चैनल है जिस पे आप लगातार हमारे साथ जुड़े हुए हैं यूट्यूब का चैनल है इसके टेलिग्राम से जुड़ करके आप सारी नोटिफिकेशन उपा सकते हैं और आप अन केमिस्ट्री 101 हमारा एक सुन्दर सा चैनल है जिस पे आप लगातार हम और आप ग्रोख कर रहे हैं बच्चों मैं विशेक मिस्ट्रा मास्टर्स इन केमिस्ट्री मेंटर टू हंड़ेट्स ऑफ एस्पिरेट्स आफ मीट अजी लगातार सोले वर्सों से मैं फुल टाइम आप एक्जाम में रट के जाते हैं और नहीं आता है वो चीज लेकिन जब कंसेप् क्लियर होता है तो चैहरेटा हो रटना भी और अच्छा हो जाता है तो यह बहुत बहुत वहतरीन बात है बचुन लगतार मुझे बच्चों का प्यार मिलता हुआ बढ़ता हुआ चला रह तो बच्चे डिडिकेशन भी देते हैं और जिससे उनके मुझे नाम भी याद रहते हैं तो मैं चाहूँगा कि बच्चों आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा डिडिकेशन दीजिए जिससे कि मुझे आप लोगा नाम भी याद रहे आप जो भी कोर्स अनकैडमी पर करना चाहते हो जो भी कोर्स उसके लिए आपको AM001 कोड अप्लाई करना है आप AM001 कोड अप्लाई कीजिए और जितना भी कोई free close course हो या subscription हो जो भी करना हो आप ये कोड़ अप्लाई करके आप आगे बढ़ सकते हैं कि पॉइंट आफ यू से मैंने बात किया प्रेंट तो मुझे पता चला कि क्यों अनकैडमी बचों के लिए अच्छा है इसके लिए मैंने कुछ पॉइंट्स यहां पर बनाए हैं आप उनको देखिए यह पॉइंट्स से बातशीत करने के दौरान मुझे पता चलें जिसमें बहुत importantly ये बताया गया है कि बच्चों को अगर तयारी करवाना है अगर preparation करना है किसी competition की तो उनको बाहर जाने की जुरत नहीं है और उनको सारे की सारी सुधाएं and academy के platform पर यहां मिल रही है और guardians के लिए जो एक financial load होता है वो भी यहां पर एकदम minimize कर दिया गया है student से मैंने बहुत सारे student से बात किया तो उनके लिए जो चीज़ important होती है और एक student मैं भी रहा हूँ तो मेरे लिए भी जो चीज़े important रही है और इसके हिसाब से देखा जाए तो यह सब points बहुत important है जो कि student के point of view से मैं देख सकता हूँ कि हाँ यह जरूरी points है तो यह है student के point of view से जो हमने देखा इसके बाद बच्चों अगर आप हमारा plus का subscription लेते हैं तो आपको daily life classes मिलती है आपको structure course मिलते है life test और quiz मिलते हैं और unlimited actions मिलता है आपको किसका recorded session का और live session का ठीक है इसका fee structure है 34,650 रुपीज है 12 मंद के लिए और 6 मंद के लिए 25,200 रुपीज है यह वो बच्चे ले जो 12 पास आउट कर चुके हैं या 12 में हैं यह उनको लेना चाहिए जो 11 में है और यह जो है जो 10 वारे बच्चे हैं वो उनको लेना चाहिए दो साल का और आप इसमें दब मेरा code apply कर जाते हैं कि उनके पूरी टेस्ट का एनेलेसिस हो अनको पर्सनलाइज़ फीगबैक के लिए पर्सनल कोच के जाते हैं जो आपको गाइडेंस देते हैं एक्जाम तक और बहुत अच्छे एक्सपर्स होते हैं और आपके साथ पूरी प्रिप्रेशन इस्टजी बनाते हैं इ आपको ये आपके study को plan करते हैं जो personal coach होते हैं और customize करते हैं आपके study plan को by weekly review करते हैं और highlight करते हैं आपके progress को और सारी की सारी आपको benefit जो plus की है वो तो मिलती ही है आपको आप जो इसमें fee structures का देखते हैं तो 90,000 रुपीज लगता है इसका 24 months के लिए जो कि बच्चे जो 10th में हैं वो ले सकते हैं और 11th वाले बच्चे 58,500 रुपीज एक coach के साथ मिलना बहुत ही reliable fees है बहुत reasonable है और 6 months जो कि बच्चे अभी पल रहे हैं 12th में या passed out है उनके लिए ह और code आप यूज करेंगे AM001 तो सारी fees में से 10% का discount हो जाता है तुरंट Combat हमारा एक जबरदस्त All India Fortnightly competition चल रहा है बच्चों इसके लिए बहुत शांदार तरीके से आप preparation करिए और अपने आपको rank देखिए इंडिया का सबसे बड़ा platform है जो सबसे ज़्यादा बच्चों को cover करता है और इसमें आप code यूज कर लेंगे AM001 यह code यूज करेंगे और यह code यूज करके आप इसमें तुरंट participate कर सकते हैं तो बहुत बहुत हैं इसमें participate किजिए combat में और enroll किजिए अपने आपको code पूछता है तो AM001 code लगाईए और इसमें बच्चे चेलेंजिंग कोशन जो हैं best educators जो हैं वह क्यूरेट करते हैं अच्छे चे कोशन और बेचते हैं और गढ़ करके जिससे की बच्चों के लिए best कोशन आ सकें जो कि exam में आने वालाएक हों आपको हर एक exam के हर कोशन हर एक कोशन के बार जितना कोशन होता है उस हर एक पर पाद so for fast fun with the real time ranking यानि real time ranking के साथ आपको आपको पता चलता है क्या आपका position है आप दूसरे के पूरी इंडिया के बच्चों के साथ होना चाहिए और कितना अच्छे तर्व टेस्ट दे रहा है यह पता चल सकता है इसको आप बेस्ट के साथ कॉंपटिशन करते हैं और यह जानते हैं कि आप अधर कंटेस्टन के साथ कहां पर खड़े हैं आपको आपकी रैंग रेटिंग video solution आपको मिलते हैं सारे top educators आपको detailed video solution देते हैं तो in-depth video solution मिलते हैं आपको right after the contest तुरंत contest के बाद ही मिलाते हैं तो यह बहुत अच्छा है बच्चों कि तुरंत question question किया उसके solution मिल गया इसके लिए wait नहीं करना आपको तो आप अपना score देखते हैं leaderboard पे अपना rank देखते हैं rating देखते हैं और exciting awards भी मिलते हैं इस बार कि awards थोड़ा चेंज कर दी गया है यह पुराने awards है इसको आप consider नहीं करेंगे अभी और जो है new awards जो है वो अलग kind के हैं जो आपको जो आप उसके करेंगे अपना आप combat में registration करेंगे तो आपको पता चलाएगा उसमें कि क्या क्या व 12 बज़े तक 12 के लिए 11 से 12 और 13 के लिए 11 से 12 यह होता है हमारा schedule ठीक है बच्छों चलिए आप enroll करने के लिए am am 001 आप code यूज़ करेंगे sorry am 001 code करके आप इसमें enroll कर लेंगे देरे प्यारे बच्छों contest का format है 60 मिनिट का contest होगा 28 questions होंगे 4 sections होंगे नीट की scoring मिलेगी आपको separate contest 11 13 के लिए fortnightly यानि alternate Sunday को test होगा अगला 27 तरीकों होगा यह syllabus है पिशली बार का इस बार का इस बार का इस अभी नहीं आया है मैं आपको इसको भी डिस्प्ले कर दोंगा आप साब अलफा एक्षीवर बैच अलफा एक्षीवर बैच पंद्रह तारिक से स्टार्ट हो रहा है हो गया है ठीक है और इसमें आप यह एक crash course होगा बच्चों बहुत इसमें हैं जो आपका प्रिप्रेशन करा रहे हैं बहुत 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 रुप्ता प्रतीक जैन आजय कुमार मिश्रा शुब करन चौधरी रमेश शाल्दा और संदीक नोडियाल यह बहुत इसमें लगातार आपको अलफा एक्षीवर बैच में आपको crash course कराएंगे और ब इन देख सकते हैं और समझ सही सोचिके कि आप घर बैठे बैठे आप घर बैठे इन पहतरीन टीकिन तैये सब इलस आपको घर पर आपके मिल रहें यह बहुत बहुत बहुत्य बात है तो इनके साथ जुड़ करके आप आलफा में आप पाडिस्पेट कर सकते हैं और पहल एक बैच है जो कि टुटी ओन से शुरू हो रहा है पहल तो इस पहल में पाडिसिपेट कीजिये और नीट के क्रैश कोर्स में आप आईए और इंट्रे तरिके से ये 21 तारीक को स्टार्ट हो रहा है इसको आप फटा फट सब्सक्राइब कर लिजे और AM001 code जुद ज़रूर कीजेगा आपको बहुत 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 उसमें आपको फाइद ही मिलेंगे पहल बैच में ये टीचर्स है जिनका अपना एक बहुत जबरदस रेकार्ड रहा है उनके साथ आप अपना जबरदस तरीके से अपने केरियर की त्यारी कर सकते हैं आपने 2021 नीट की त्यारी कर सकते हैं तो लग जाएए बच्चों बेहतरिन तरीके से आज हमलों का जो टॉफिक है वह है पॉलीमर पढ़ेंगे हम लोग पॉलीमर एक ऐसा टॉपिक है जिसमें अच्छा ख्ळाने से भजह से भागते हैं लेकिन मैंного से इस पॉलीमर के इस चैप्तर को इस टॉपिक को पकडद लियाओकस के जिससे कि आप लोंक के लिए पूरा ए ुकि इसमें कई सारे मॉनुमर्स जुड़ करके एक बड़ा सबस्टन्स करते हैं जिसको हम पॉलिमर कहते हैं तो पॉलिमर बच्चों एक बड़ा जो है पॉलिमर कई सारे मोनमर्स के जूर करके बहुत बड़ा एक सब्सक्राइब बनता है जिसके मॉलिकुलर मास 103 से लेकर 107 यूनिट करती है और तब बनता है तो इसका जो मॉलिकुलर मास होता है वो 103 से लेकर के 107 यूनिट तक होता है यनि जोड़ जोड़ करके जोड़ जोड़ करके जैसे पॉलिथीन है तो यह इस तरह से बनता है और यह हाई लॉक्तिट आसके लाज नमबर मानुल केमिकल बांड से लाज नमबर आफ मॉलिकुव्ण जोड़ते हैं तो यह एक एक पढ़ाने में तो मैं इस तरह से इसको बरा लिया हूं तो Monomer are simple and reactive molecules, Monomer क्या होते हैं वो simple होते हैं और reactive molecules होते है which produce polymer either by addition or condensation, यहां पर दो बाते हैं एक addition हो गया और एक हो गया condensation, addition और condensation दो तरीके से chemical reactions होते हैं जिससे की polymer बनता है तो हमने क्या सीखा कि polymer एक substance है जिसका molecular mass बहुत हाई होता है 103 से लेके 107 combination unit तक होता है which is formed by the large number of monomer molecules by chemical bonds monomers क्या होते हैं simple and reactive molecules होते हैं तो यह ध्यान अथना simple and reactive यह बात बहुत important simple तो होंगे होंगे और reactive भी होंगे तो simple and reactive simple and reactive molecules which produce polymers either by addition or condensation या तो addition से होगा या तो condensation से होगा यही होगा तो addition एक reaction है जो हम लोग organic में पढ़े हुए है condensation में जा होता है वो भी पढ़ेंगे आगे हम सब पर हम detail में चार्चा करेंगे addition और condensation इस पर भी हम लोग चार्चा करेंगे आगे ठीक है बच्छो चलिए polymerization क्या होता है what is polymerization polymerization is the process by which monomers are converted into polymers monomers जो है वो polymers में convert होते है इथाइलीन polymerizes at 473 Kelvin and high pressure high pressure the presence in the presence of in the presence of in the presence of in the presence of O2 and gives polythene and gives polythene polymers are also called macromolecules polymers को macromolecules भी कहता है अभी आगे इसका पूरा discussion हम लोगों को करना है पढ़ना है कि कैसे polythene बनता है इस पर पूरा reaction भी समझेंगे नाइलान 6-6 is formed by the condensation of hexamethylene diamine and adipic acid देखिए यहां पर यह है जो polythene बना है तो जो polythene बन रहा है यह बन रहा है addition से यह addition से बन रहा है addition polymer addition polymerization और आपकर नाइलान 6-6 है नाइलान 6-6 है वह आपकर condensation से बनता है कि दोगों addition में क्या होता है double bond या triple bond होता है ठीक है वह खुलता है वह खुल जाता है ठीक है ऐसे तो addition फिर आपस में और जूड़ते चेन जूड़ती चली आती है condensation में क्या होता है जो उसमें functional group होते हैं जैसे मालो एक तरफ अगर मालो कोई OH है और दूसरा भी मालो OH है यहां पर ऐसे है तो यह water यह जूडेंगे में आगे हम लोग और पढ़ेंगे डिटेल में तो condensation जो होता है उसमें small molecules like water हो गया ammonia हो गया यह सब STL हो गया यह सब निकलता है तोकि addition में कोई small unit निकलता नहीं है pipe bond brick होता है और वही आपस में जूड़ता चला जाता है ठीक है उच्छे नायाउन शिक्स एक polymer है शिक्स शिक्स का क्या मतलब होता है यह सब्सक्राइबा हो अच्छिए hexamethylene में मतलब यह six carbon hexamethylene छे carbon इसमें और एडिपिक एसिट में भी छे carbon इसलिए six six बोलते हैं यह सब्सक्राइब आपने नायलाउन शिक्स शिक्स मतलब कि छे-छे carbon वाले दो अलग-अलग monomer जूड रहे हैं और condensed होकर होते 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 एक polymer बना रहे हैं तो यह बात clear समझेगा आपने polymers are classified into following types which are based on some special considerations कुछ special considerations है क्या-क्या है तो classification of polymers on the basis of their source यानि source क्या है उस पर depend करता है तो इनको divide किया है तीन classes में थी classes है natural polymers है semi synthetic है और synthetic है ठीक है natural है semi synthetic है और synthetic है तीन तरगे है तो natural polymer जो हमें naturally पेड़ पॉधों से मिलता है जानवरों से मिलता है ठीक है जो हम purely जो हम purely जो है बनाते हैं और semi synthetic यानि जो जिस पर हम natural polymer में ही कुछ जोड़ जाड़ करके तब हम उस पर बनाते हैं ठीक है तो natural हो गया semi synthetic हो गया तो तीन तरह के polymer source के basis पर यह बात कर दिया ठीक है तो अलग-अलग basis पर अलग-अलग बात होगी देखिए natural polymer में natural polymer जैसे की वनी में बहtoijn कि जनवर और Unters प्लांट से प्लांट से पा आज एते हैं natural polymer ठीक है तो फाउंड एन प्लांट्स और अनिमब्स और अनिमल्स प्लांट्स और अनिमल ने से पायाते हैं जैसे की starch हो गया cellulogy हो गया natural river हो गया पेड़ से रेजिन्स हो गए और नुक्लिक एसिड्स हो गए यह सब क्या है नैच्रल पालिमर्स थीक बद्चू इस टार्च और पड़ेंगे और बायो मालेकुल्स पढ़ेंगे इसके लोग तो ग्लुकोज के पालिमर होते हैं ग्लुकोज होता है लार्ज नंबर आफ अमीनो एसिट्स तो अमीनो एसिट्स मालीकूल से मिलकर के प्रोटीन बनते हैं और प्रोटीन में क्या होता है आपका सी यो एनच बांड यानी पेप्टाइड बांड होता है इसको भी अमनों डिटेल में परहेंगे तो प्रोटीन सार लांग चेंग पॉ आमीनो एसिट्स मालीकूल्स बहुत जबरदस्त और ऑरेंजमेंट में में ठीक है बहुत जबरदस्त अरेंजमेंट होता है जैसे प्रोटीन में क्या होता है इसई-उ-एच बांड अच यह लिंगेज होती है के टाइड लिंगेज बॉठता है इसको कि यह प्रेप्टाइड लिंगेज होती है यह तरफ का स्टी ओएच और दूसरे तरफ का एनेश टू वह आपस विपोड़ी करके वाटर मालेकूल रिलीज करता है तो प्रोटीन सार फर्म वाई युनिटिंग युनाइटिंग लाज नंबर आफ अमिनो असेड्स प्रोटीन सार लॉंग चेंड पॉलीमर कंटेनिंग अर्गनाइज़्ट आर्रेंजमेंट आफ अमिनो असेड मॉल्लकूल नेचरल रबर इज पालीमर आफ आइस्टो प्री आइस्टो प्रीन उनिट्स होते हैं आइस्टोप्रीन क्या होता है तू मिथाइल ब्यूटा वं थ् यहां पर यह तू मिथाइल ब्यूटा वं थे डाइन है यहां में दिखा रहा हूं है यह हमारा आइपेसी नेम हो गया आइसोप्रीन यूनिट का और आइसोप्रीन यूनिट में क्या होता बच्चों यह बांड को खुलता है ऐसे वह क्या है कि यह बॉंट जो है कि पई यह देख रहे देख रहे है जिए और यह बांड यहां पर ब्रेक करता है और आधा배म से सब्सक्राइब कर रहें के पाइब को परोगों सब्सक्राइब करीच पाइबांट भीच में आता और इस तरह से यह यूनिट बनती है तो यहां पर पाल आइसोफरीन बोलते हैं जिसको हमणों नैच्रण रवर आ कहते हैं तो पाली-आइसोफरीन तो आइसोफरीन क्या है प्रोटीन आपके मसल प्रोटीन है और जो मारा मॉलीकुल जो मस्किलर बाडी है जो मारा मसल है वो सब प्रोटीन में ज्यादा प्रोटीन होते हैं उसमें नुक्लिक एसीड कंट्रोल थे अब आप मालेकुलर रेवल नुक्लिक एसीड अब जानते हैं और यह किस्ते बने होते हैं इसका हम लोग भी बायो मालेकुल में भी पढ़ेंगे लेकिन थोड़ा सा बतागरा हूं बिएन ने आप जानते हैं एक पॉलिमर चेन है जिसे की बनत की जसे हैं आपका नाइक्टॉजस वेस होते हैं और वेधे से उतरा अंतल में जुड़ता हैं रषाप कि बनाते हैं कल रोड़ है आप तो इस तरह तरह से हमारा यह पालीवर बनता है को रोड़े और हम लोग काते हैं लिकिन हम लोग डाइश्ट नहीं करते हैं हम लोग घ्र बनाते हैं घर बनाते हैं उस पे लकड़ी है वहाँ पर बहुत है बच्चो रबर आप बहुत यूज है रबर प्राइक्ट्स वेरियस आर्टिकल्स आप डेली यूज रबर से बहुत आशारे हम दो चीज आते हैं तो नेच्छल रबर है उसे बहुत सारी चीज़ें हमारे डेली लाइस में देखिया तो यह नेच्छल पॉलिमर्स का एसेंशल है और इस केमिकल माडिफिकेशन करके हम डराइफ कर लिए ऑच्ट्रीक्ट्रीकों कराते हैं और ऑर करके उसे में जैसे से लोज को अगर हम on सब्सक्राइब कर दें तो सब्सक्राइब इसको रियान कहते है रियान बहुत बढ़ियां जो है वालीमर है बहुत हाई होता है तो इड्रेंट यूज रियान जाइब दखो तो स्टेवियान जो क्या हो रियान क्या है और इडिपने इडिफ इन इंडियान लाइक फिल्म ग्लासेज यह मैटरियल्स है एड मैटरियल्स इस परिंग कहीं कहीं गलत हो सकती है रियान में तो बहुत हार होता है और त dimension रिसर्फर के साथ कि ważne तो दो चेंड के समगता है तो यहां पर सिल्फर के क्रॉस लिंक बन जाते हैं इस तरह से तो इसको वलकनाइज रबर करते हैं और अच्छा हो जाता है तो वलकनाइज रबर हैं इस तरह बनाते हैं जिसको हम एक्स्प्लोसिफ के फर्म में यानि बनाते हैं और जो टी एंटी होता है ट्राइट नगर है यहां पर गंड का इस्तमाल करते हैं जो से लोगा ट्रेट होता है ठीक है ना से लोगा यानि जो एक्स्पोसिफ होते हैं वह बनाते हैं जिसे पॉलिफीन हो गया जितनी भी गंदगी मचाते हैं हम लोग मचाते हैं ना जिसे पॉलिफेन चुटका रहेपाने के लिए नो पॉलिफेक्स नौ प्लास्टिक का इसकर हम लोग यहां चलाते हैं सब्सक्काति है जिसको कि ऍसकों कोई प्लास्टर कोई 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 नहीं तो तब मैं थे कोई कपड़े को बोलता है प्लिस्टर और CTA आता है और सस्ता आता है तो यह जब से लेहें यह वह एक किसका इस्टारीम का पॉलिस्टारीन का rewarded रील्टा च्रिंड का स्टारीन का देखो भच्रिएन है इस्टारीन जो होता है ये दिसब्रस्ट अधिन जिसavic इस टैरीं है इसका आयूपीसी नाम भी सोचिएगा आप लोग क्या होगा है ना पीवीसी पॉली विनाइल क्लोराइड पॉली विनाइल क्लॉराइड यानि विनाइल क्लॉराइड विनाइल क्लॉराइड विनाइल क्लॉराइड विनाइल क्लॉराइड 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 क्लॉरा और इस टेफ़लान टत्राफ्लोरो कार दीजिए बैकलाइट ह bene की घ्राइट है यह सब आगे सब्दवि Grad है शब्राड वालीबर संथेटिक पॉलिमर्स तो यह के सब याद करें में हैं कि याफ सेंतीक क्या क्या है उसका मतलब होता है या है नात्रम ñ पढ़ते हैं छली आगे चलते हैं ठीक प्रगतिकेशन पहला से साथ कि वस्टा Il 3 types of polymers है, 3 types of polymers है, पहला क्या है, linear polymers, structure के बैसे से पहला है linear polymers, in linear polymers, the monomers are linked together to form long straight chains, then the different polymeric chains are stacked, different polymeric chains, एक क्यों पर एक जो है, one over the other, एक क्यों पर एक कथा वात है, to produce a well-packed structure, such polymers have high melting point, यह पुछा रहता है, high melting point, high tensile strength and high densities, यह ध्यान रहे, high densities होते हैं, क्योंकि यह बीच में कोई भी इसमें, packing के बीच में कोई disturbance नहीं है, इसमें बहुत हाई होती है, यह ध्यान रहे, इसमें question पुछे आते हैं, तो high melting point होती है, बहुत गजब का, क्योंकि जितनी अच्छी packing होगी, उतना अच्छा melting point होगा, high tensile strength, यानि बहुत मजबूत होते हैं, और high density, यान डेंस्टी बहुत हाई होती है, एक्जामपल सार, polythe, nylon, polyvinyl chloride, etc. तो यह आप देखिए, आप figure दिया होया है, figure से आप समसकते हैं, किस तरह से यह linear chain polymer होता है, ठीक है, त branched chain polymers, branched chain polymers, branched chain polymers में क्या होता है, branched chain polymers में, जो monomer units होते हैं, वो combine करते हैं, कई सारे branches बनाते हैं, तो इन branched chain polymers, the monomer units, the monomer units, combine to produce linear as well as branched chains, such polymer do not pack well, अब खुछ सोचो, कि अगर आपको कोई चीज़ पैक करने के दी जाए, आपको ऐसे, आपको इस्ट्रेट जो है, आपको दे दी जाए, इस्टिक्स दे जाए, ऐसे, ऐसे इस्टिक्स दे जाए, कई स्टिक्स आपको दे दी जाए, ऐसे गड़ी, ठीक है, जैसे आफ, लेकिन एही अगर आपको, जो खेतों में मौमालों आप पेर पाओँजे das? कैसे रहतíamos है, आपहसे इस पर ब्रांच होती है, इस पर होती है, आप इनको स्टिक्स करने करे दिया जाए, आपको, तो कैसे स्टेक्स रहती है उतों मुश्किल, इनकी पाकिंची नहीं हो कि ने सब्सक्राइब कि अच्छी नहीं सकती है तो फड़ेगा अवर लो टेंस्टी हो जाएगा ना और लो हो जाएगी यह बहुत इंपॉर्टन बात है तो ब्रांश चेंट पॉलिमर में डॉनाट टैक विल एंड है लोवर मेल्टिंग पॉइंट लोवर किसे किसे बच्छों पहले वाले से जो हमारा लीनियर चेंट था लीनियर पॉलिमर था उससे टेंसाइल स्ट्रेंज भी कम हो ज हमारे श्टार्च और ग्लाइकोजन दोनों में पायाते हैं तो यह बात ध्यान रखना बच्छों तो इस तरह से हम समझते हैं तो ब्रांश चेंट पॉलिमर की बाद यह होगी तो इसके जो खूबियां है जो खासियत है वही सब पूछा आता है एक्जाम में फिर आता है क् पॉलिमर्स प्रोडुस्ट मोनोमर्स आर या यह बात वाइफॉट्टन होंगे तो कई साथे ब्रांचे बन सकते हैं जिससे वो जूड सकते यह चरदे गर करके एक molecule निकाल दिया release कर दिया कुछ जैसे water रिलीस कर दिया हमनिया रिलीस कर दिया कुछ ऐसे चीज रिलीस कर दिया और जुड़ गए तो ऐसे क्या होते हैं highly branch होते हैं जिसको highly highly crosslink होते हैं ठीक है तो जिससे की डे-contain strong covalent bond between various linear polymer chain इसी line पर कोशन आया है है मैं आपसे बार कर रहा हूं इनहीं लाइन से कुछन आएगा यहां इस चेन के इस पार्ट से और इस दूसरे चेन के इस पार्ट से एक स्ट्रॉंग कोवलेंट बना रहा हूं यानि वह आपस में क्या है स्ट्रॉंग कोवलेंट बना रहा हूं एक दूसरे चेन से और इसमें बहुत शांदार बनता है बहुत रिचिड होता है यहां पर देखिए त्रीट डाइमेंशनल नेटवर्क पॉलीमर इसी एक रिसको नेटवर्क पॉलीमर भी कहते हैं ठीक है इसलिए गली इस्टरॉर्य होते हैं इसे हो गया यूरिया फार्मेल्ड हइट रिजिन होते हैं और मिलमाई मेले माईन और या यह बनते मेटें बहुत of polymers based on the mode of polymerization यानि अभी तक हमने पहला सीखा source source of polymer हमने क्या पहले सीखा source में हमारे पास क्या था natural था semi synthetic था और synthetic था उसके पास से हमने देखा structure कैसा है structure में linear chain था linear polymer था उसके आसे वारा क्या branch था किसरा था मारा cross link था तो यह तीन चीदे हम दो बेसिस पर दो बेसिस पर हम छे बाते पड़ चैन के हमने देखा अब तीसरा बेसिस हमारा क्या है बच्चों वह देखिए थार्ड बेसिस है बेस्टार मोड आफ polymerization mode of polymerization किस तरह से polymerize करेंगे तो बिगनिंग में ही हमने समय था कि addition polymer क्या होते हैं और condensation polymer क्या होते हैं तो addition और condensation से addition और condensation से बनते हैं तो पहला वाला जो हमारा है वो है addition polymer addition polymer में आप लिए बहुत important चीज़ी है कि unsaturated होना चाहिए जो unsaturation से बनते हैं और उसमें देखो जैसे यहां पर पाई-बांड या ट्रिपल बांड या ट्रिपल बांड होना ही चाहिए तो वें दा definition क्या है वें दा मोनमर यूनिट एड आड ऑन वन अन अनधर तू फार्म लांग चेन विदाओट elimination of any byproduct यह बहुत important बात है बहुत important बात है ठीक है होती इन अडिशन पाई-बांड ब्रेक करता है और सिग्मा बन बनते हैं और जूड़ते चले आते हैं जूड़ते चले आते हैं ठीक ना जैसे कि पॉलिधीन में तो बच्चों बहुत क्लाशिफिकेशन आफ पालिमर बेश्ट अनधा मोड़ अफ पालिमर अद्यशन पालिमर अमनों पढ़ रहे हैं अडिशन पालिमर में हम देखा कि किस तरह से हमारा अडिशन पॉलिमर होता है जिसमें कोई भी बाइप्रोडक्ट नहीं बनता पॉलिधीन इग्जांपल देखिए पॉलिधीन टेफलान पीविस्टी पैन पॉलिक्राइड नेटरील 1 2 3 3 खी पॉलिस्टर अधियर पॉलिस्टरिम पॉलियल अधियर पॉलिल करै農िधीन कोईर पॉलिंज आडखि पॉलिंजिटल बाइबधे उदिवेश्ट पोलिंज अनेय भी बाइब आण पॉलिंजिटल पॉल्मूर मॉलिन यह संब्य थी स्रय होता है। supplemental formula क्या होता है जैसे माल लो हम अगर बनाते हैं c6h12o6 यह कहते हैं तो इसका इन वogo对 तो और यहां पर देखिए आपका जो हमारा मोनुमर है यहां पहला गरम ने अगर मैं एथीन को लेता हूं यह यहां रहां हमेरा वाल एथीन आपको हों ने यहां मोन्तेक लेका करते हैं सिघ्थीन और पॉलिथीन दोनों का ही इथीन और पॉलिथीन दोनों का ही जो है यहां पर यलो से लिए यानि हमारा जो इथीन है उसी अश्टू था तो सी अश्टू था तो सी एश्टू का होल एन यह इसका इंपरिकल फामुला और आटिशन पॉलिमर है और जो मौनुमर है दोनों का ही से इंपरिकल फामुला होता है यह बहुत इंपर्ड़न है यह अधिशन पॉलिमर की बात ठीक है मेरे फ्यारे बच्चों यह आपे देख लिए यह इथीन इथीन से पॉलिए यह यह टेट्रा फ्लोरो इथीन उससे टेफ कैसे बनता है इसका भी डिस्केशन हम लोग करेंगे कैसे बनता है इसका भी डिस्केशन करेंगे देखिए जैसे मैं अगर बता हूँ तो यहां पर c pen change कर लेता हूँ c f 2 double bond c f 2 यह bond आधा आधा ब्रेक करेगा high temperature में होता है तो बनेगा c f 2 free radical single bond c f 2 free radical अब यह आगे अपना यह दूसरे किसी और से जूपता चला जाएगा तो इस तरह से वह लंबा branching कर लेंगे तो इसको हम whole n कर लेते हैं that's it यह होता है तो पॉलिथीन टेफलान पीविसी पैं पॉलिस्टाइरीन पॉलिविन acetate etc are addition polymers in addition polymerization the monomers simply add on one another leading to the formation of the polymer both the monomer and addition polymer have same empirical formula उनक्या same empirical formula होते हैं चलिए आगे चलते है पॉलिथीन इस फॉर्म्ट पॉलिथीन कैसे बनता है इस फॉर्म बाइद एडिशन ओफ इथाईलीन molecule on each other styrene यह E है styrene butadiene rubber styrene butadiene rubber बनता है वह बनता है वह बनता है बाइद फारिशन buta 1 3-dyene को ही बोलते हैं Buta1, 3-dyene dyn इसको बोलते हैं वह बना मैं पीछे बताया था कि आई-सो प्रिन आ office notrend नहीं बोलते हैं आप लगों टोनों जब जूड़ते हैं तो यहांपर देखो यह हमारा पॉलेतीन कैसे बनता है पॉले फ्लोरो यह पर लगई यह जीश्य लुस्या cplon गंगे विन्य भिन प्रोड यहांते पॉलेता यह यह पुझीन करने जीख recipes कर चुके हैं तो यह हमारा ब्यूना एस होगे ब्यूना एस क्या से बनता है इस पर डिसक्शन करेंगी हम आगे चलिए कंडेंसेशन पॉलिमर क्या होता है तो कंडेंसेशन पॉलिमर समस्ते हैं कंडेंसेशन पॉलिमरस कि इंग जय क्यांतोधियृ मोनुम्र यीजळि फॉली इसंट वी तो घ्री कॉम्स हिंडेंसेशन अमें अमोन के यह व्यूंड होता है विसनके आइन टू एं कि Contゲ two molecule react together to form a dimer the dimer further react stepwise and give gamer and so on small molecules such as h2o css3 oh h nh 3 co2 तो यह जब जुड़ते हैं आपसमें फंक्शनल रिलीज करते हैं नाइलान तेरिलीन इसको डैक्रान भी कहते हैं बैकेलाइट एलकाइड रेजिन्स के जह्या है है आपवह सकते हैं धाले हैं एक लिसे पाइले में कि ऊकरके और फिर वह एड करते चले आते हैं और वो लंगी पाइं में इसमें उसकीड़ाइशन गौण कोई भी चीज निकलती नहीं है कोई भी हमारा बाइब प्रॉडट्ट नहीं कलता है जो इस्तमाल मालीकूल स्रीलीज होते हैं यह एक ज़्यादा फंक्ष्णल को फोने चाहिए और इस च्टेप वाइस जो है यह यह जूडते चले आते हैं फिर ट्राइमर और इस तरह से पाल है यहापर देख़ें नीचे यहां पे मैं दखा रहा हूँ बीस में क्या है है और चार कर्बन यहां पर ऑलकूल हो करो है तो यह चार्कीण आरी है बनाते हैं इसका डीटियल मैं आपको सुनाता हूं कैसे होता है देखिंगे तरफ़ पर देखिए जैसे नहीं है इसका माली यहां पर है और यह CH2 होल 6 है और इधर NH2 है इधर COH है और फिर CH2 होल 4 है और COH होता क्या बच्चों यह जो इसका एच और इसका ओएच यह मिलेकर कि वाटर माली की रोलीज करते हैं ऐसे ही धर्ग होता है ऐसे ही धर्ग होता है तो क्या होगा NH यह बांट उदर जोड़ रहा है आ गए फिर CH2 होल 6 तो और यह बांड अब आप देखेंगे कि यहां से यहां तक यह एक यूनिट बर देगे यह नाइलान बोलते हैं इसको नाइलान नाइलान बोलते हैं, एक्सामिठाल डाइमीन और एड़पी केसिल का ये बना हुआ है, मिक्सेर बना हुआ है, इसको 6-6 बोलते हैं जो किसमें, दो जो है 6-6 कारबन के 2 युनिट सिस्टम मिल करके बना रहे हैं, ठीक है मेरे फ्यारे बच्छों, नाइलान 6-6 का स्ट्रक्चर को समर्य आगया होगा कि कैसे बनता है, तो यह एक कंदेनिसेशनpreneur है किस तरसे हम इसको देखते हैं, दो मालीकूल से आपस में किस तरसे जुड़ते हैं और water molecule या स्माल मालीकूल से रीलीकूल से रीलीज करते हैं, यह ठीक है, टाइरीन आपका होगया यह इस टाइरीन में है CH-1 CS2 और बूना क्या था व्यूटा-13-Di CS2-1 CS1 CS1 CS2 यह है यह है कंदेंसेशन इसको आपको कंदेंसेशन पड़ेगा तो होता क्या है पक्चों ये बॉन्ड़ हाइग तेम्परेचर पर आधा है टूठता है और है यह बहुति कंदेवर में होते हैं अब समझेगा भाट ध्यान से शुल्म इसका खिण इसको मृणी इस favor luck और और मैंने फिनाइल को नीचे लटकातिया और यह इस का सीज ट्מה इसका फ्रिए बना है यहाग्द आप चि अध्योगों दिखरा होगा मेने पीछे फोटो के पीछे दिखरा होगा है और यह कि लिख स्टेच्टू फिर आपका और भी ऐचिंद और ची फ्रियरिक्रार्ण और आरो यह दूने फ्रियरिकर मुषैंly पाइक क्वाहएं और यह आपस में जूड़ेगा इधार इसते रह यह आगे माली किसी मालेकुल से यह भी किसी आगे वाले माले किसी दूरेगा इस तरह से बनता है बच्छों यानि CH नीचे लग जागा फैनिल या पी एच लिख सकते हो और इंधर आगे बनाओंगे फिर यह CH फिर यहां पर एक CH дв फिर कैंट फिर आगे जरनता है तो यह फोटो की मैं अपर कि पोटो कि पीछे आरा हुगा मैं हट जाता हूं अपरों देखने कर दों को यी ठीक है आपने को दिख्या हो गई है एक बड़ा हट के दिखा जाए तो आपर इसको नोट कर लिए आपने को लिए तो इस तरह से यह बनता है और होल एंड कर देंगे इसको ठीक है तो हमारा एडिशन और कंडेंसेशन दो तरह का चीज था दोनों कैसे हो गया समझने आ गया अपने को अच्छे से इसमें कोई लिकत नहीं होगी जो भी प्राप्रम होगी आप लोग कमेंट में जरू लिखेगा कमें लाइफ चैट में ज चली इसके बाद आता है बच्चों को होमो पॉलीमर एंड को पॉलीमर हो मुपॉलीमर एंड को पॉलीमर आता है होमो पॉलीमर एंड को पॉलीमर देख्षिए होमो पॉलीमर और को पॉलीमर समझों जिसमें एक ही का इंड के जिसे पॉलीमर आप्टेंट फ्राम ओनली वन टाइप आफ मनोमर आरकार्ड होमो पॉलीमर यारी एक ही का जिसे पॉलीथीन हो गया टेफलान हो गया है ना एक ही का इंड के क्या है पॉलीमर से तो पॉलीथी में इथीन इथीन जुटा चला रहा है जबकि अभी हमने बूना एस देखा पीछे और हमने नाइडान 66 देखा यह क्या है को पॉलिमर है क्योंकि इसमें अलग-अलग मोलिकूर है hexa मैसाले डाइमीर है और adipic acid है already acid और exam conservation dime तो दो अलग-अलग माली की उनने के विज़़से क्या है यह, यह को BARL Mul और इसमें क्या है, यह स्टाइरिन है और यह क्या है को Calm तो होमो-ालीमर में क्या होता है एक ही kind के molecule का repetition होता है, एक ही kind के molecule का repetition होता है, छीट बच्छों, यह ध्यान रखेगा, आप तो बहुत शांदार चीज़ है, और इसको ध्यान रखेंगे, polymers obtained from different types of monomers, our called co-polymers, ऐसे polymers जो different kind के monomers से बनते हैं, उनको हम लोग बोलते हैं, क्या co-polymer बोलते हैं, जैसे कि पीछे अभी हमने देखा, तो ABAB kind के polymer या इस तरह से जुड़ेंगे, ABBA, ABBA, ऐसे जुड़ेंगे, या ABAB kind के polymer जोड़ेंगे, यह बहुत important बात है, इसको homo polymer पूछा आता है, कई बार यह ध्यान रखेंगे, बहुत जरूरी है, देखिए, यहाँ पर कैसे बनता है इस चीज़, हम लोग यह NCRT या question भी है, मैं आपको थोड़ा से दो मिट के ब्रेक रहा हूं, वाश्रूम से आ रहा हूं, तब तका इसको आप पढ़िए, करृं से दो हूं, चुट मैं आता है, करूं प्रूंस से दो हूं, आता है, अढ़िए, बंगार आता है, झाल स्टार्च, सेल्लोज, पॉलिथीन, पॉलिवुनाइलिक्लोराइड, टेफलॉन, एट्सेक्टरा, और होमोपॉलिमर्स, यह होमोपॉलिमर्स हैं सारे, स्टार्च आपका जानते हैं आप गुलकोसे बनता है, सेल्लोज, पॉलिथीन, पीविस्टी, टेफलॉन, यह सब क्या है जब कि SBR, styrene butadiene rubber, यह SBR ही गोलते हैं और styrene butadiene से बुना SV बनता है, ठीक है? बुटडाइन S, और Nylon हो गया, bachelite हो गया, ternylene हो गया, etc. प्रापरिटीज आफ को पॉलि मर्स डिपेंड अपान दा रिशियो आफ मॉनुमर्स एंड आफ एंड वी यानि को पॉलि मर्की द्यापार्टी ओती है वो रे और बी आप जो रिशियो होता है उसके पर क्रेंड करते हैं यह बात सुछिंड में पूछा जाता है दो प्रापर प्रप्रटीज आफ को पॉलिमर इस डिपेंड अपान दा रेशियो बिट्विन ए और बी ए और बी के बीचिए जो रेशियो होता है उस पर डिपेंड करता है उसकी प्रफ़ट ठीक है बेरे प्यारे बच्छों ध्यान रहेगा यह बात ठीक है वरी नाइस देखें कोशन यह यह पूछा गया है यहां पर इस्टेरीन ऑटाईप्र बना के दिखाए गया सोत अह는 का है is this a homopolymer or co-polymer तो आप देखिए यह CS2 यह CS2 यह इस्टाइरी नहीं है यह polystyrene है बच्छों इस्टाइरीन से बना है तो यह polyester है polystyrene यह क्या है पॉलिस्टाइरीन तो पॉलिस्टाइरीन है और यह homopolymer है किसका तो इस्टाइरीन यूणिस का होँपालिमर ठीक है बच्छों यह बहुतरीन बात होती है जो कि हम लोग सीख रहें यहां पर और सीखने के क्रम में हम क्लासिफिकेशन बेस्ट और molecular forces, तो classification based on molecular forces जो है हम लोग इसके आगे पढ़ेंगे बच्छों, यह classification based on molecular forces में इसके बात का जो हमारा यह है, यह हम depend करता है कि किस पर, किस प्रकार का उसमें, किस प्रकार का उसमें force है, तो classification, classification based on molecular forces, तो molecular force किस प्रकार का है उसमें, इसके basis पर यह हम classification पढ़ते हैं, the application of polymer the application of polymer based upon depends upon its physical properties such as elasticity tensile strength or toughness यानि जितनी भी application होती है वो इसी पर depend करती है इसकी physical properties पर यानि उसकी elasticity क्या है उसकी tensile strength क्या है उसकी toughness क्या है और वो किस पर depend करता है कि molecular force उनके बीच में कैसे है and these properties of polymers depend upon the intermolecular forces such as hydrogen bonding wonderful forces etc existing in the macromolecules तो बहुत important बात है बच्चों ये तो जो molecular forces होते हैं molecules के बीच में उन पर depend करता है कि हमारा कि हमारा ये किस प्रकार का हमारा ये polymer बनेगा उसकी difference क्या होगी उसकी elasticity क्या होगी उसकी चल्साल इस्टन क्या होगी ये डिपेंड करता है कि किस प्रकार का bonding ये किस टाइप की bonding उनके बीच में हो रही है इंटरवालिक को फोर्स कैसे है इंटरवाल फोर्स श्ट्रांग होंगे तो अलग प्रपरडीस हो करेगा हम इस प्रकार से हम क्लासिफिकेशन फोर्स परते हैं तो ये हमारा पॉलिमर चेथर जो है हम लोग कर तुमारा first base था हमारा source, दुसरा क्या था बच्चों हमारा, बताइए, उसका structure, दुसरा हमारा क्या था, उसका structure, और किसरा क्या था, mode of formation, किस प्रकार से वो बनता है, तुम्हें एक समरी, समरी भी आपको मिल जाएगी, mode of formation, किस प्रकार से बनता है, और चौथा हम क्या समझ रहे हैं, बच्चों, कि classification based on molecular forces, तो molecular forces कैसे, इस पर, molecular forces का detail भी पढ़ेंगे, हम लोग आगे, मैं यहां तक कि आपको समरी आपको मैं दे सकता हूं, कि यहां तक कैसे summarize कर सकता हूं, तो sources पर कैसे depend किया था हमारा, अगर हम देखें, तो sources पर कैसे depend किया था, कि वो natural है, कि वो semi synthetic है, या कि वो क्या है, synthetic है, तो natural, natural है, semi synthetic है, और synthetic है, natural जो है, plants और animals से directly पायाता है, semi synthetic को हम क्या करते हैं, उनको हम कुछ chemical reaction करते हैं, chemical modification करते हैं, जैसे कि हम बनाते हैं, rayon, जैसे कि हम बनाते हैं, cellulose nitrate, bum बनाने के लिए, ठीक है, और purely synthetic के होते हैं, जो कि हम लोग man made polymers होते हैं वो, जैसे कि आपका PVC हो गया, teflon हो गया, polythene हो गया, nylon हो गया, इसके मस्ते हो गाता है, इस्ट्रक्चर, इस्ट्रक्चर में एक खता linear, linear में linear chains होती है, जो एक के उपर एक stack करती है, तो density high होती है, tensile strength high होता है, और melting point भी high होती है, जैसे polythene हो गया, nylon हो गया, PVC हो गया, branch में क्या होती है, branching होती है, branching के जैसे packing अच्छी नहीं पाएगी, तो lower melting point, tensile strength भी low होगा, और density भी low होगी, जैसे की example में amylopactin हो गया, ठीक है, बच्चों, cross link में क्या होता है, कि ये poly, इसमें कई सारे bifunctional या trifunctional गूप होते हैं, जो कि आपस में जूड़ जूड़ कर की branch, कई सारे जो है, क्या बनाते हैं, inter links बनाते हैं, cross links बनाते हैं, ठीक है, cross links बनाते हैं, तो cross links बनाते हैं, क्या होता है, इत्त्री डामिशनली बहुत complex structure बनता है, network polymer, इसलिए इसको हम लोग network polymer भी कहते हैं, ठीक है, और ये क्या होते हैं, hard होते हैं, rigid होते हैं, बिटल होते हैं, जैसे कि backlight हो गया, urea formaldehyde polymer हो गया, melamine formaldehyde polymer हो गया, etc. तो इस तरह से हमारा यह क्रासिंग, third classification based on the mode of polymerization, दो mode हैं polymerization के एक हैं addition polymerization, दूसरा है condensation polymerization, addition में क्या होता है, without elimination of any by-product, molecular units क्या होते हैं, monomer units आपस में जुड़ करके long chain बनत जाते हैं, तो इसको हम दो addition polymerization करते हैं, ठीक है, और जो smaller units निकलते हैं, वो ammonia, H2O, CO2 यह सब निकलते आते हैं, ठीक है, जैसे एक्जामपल के ते हैं polythene, keflon, PVC, tan, polyacrylonitrile, polystyrene, polyvinylacetate हो गया, यह सब addition polymers हैं, जिसमें bond टूपता है, bond break होता है, free radical हो बनता है, और वो जूटते चले आते हैं हापस में, और इसमें एक important बात है कि monomer, monomer और polymer का, monomer और polymer का जो empirical formula same होता है, same empirical formula होता है, यह बड़ा important बात है, ठीक है, condensation polymers में क्या होता है, molecule के पास दो या तीन function होने चाहिए, और molecule एक दूसर से react करके dimer बनते हैं, dimer से trimer बनते हैं, trimer से tetra बनते हैं, ऐसे बड़ सच बड़ाता है, और इसमें condensation में small molecules like water हो गया, methyl alcohol हो गया, NS3 हो गया, CO2 हो गया, CL हो गया, यह सब release होते हैं, जैसे nylon हो गया, terylene हो गया, diapron भी बहुता हैं इसको, bakalite हो गया, alkyde regions हो गया, यह सब condensation polymers हैं, hexamethylene diamine और edific acid दोनों में बनाते हैं, जिसमें water निकलता है, और यह क्या है, एक condensation polymer है, यहाँ पे nylon six बनाने का एक तरीका दिगा हुआ है, और यहाँ पे मैंने detail भी बता दिया, किस तरह से बनता है, और उसके साथ में मैंने comparison भी दिखाया है, कि sterene butadine, जो SBR हो कैसे बनता है, उसका homo polymer और co polymer में क्या होते हैं, homo polymer क्या होते हैं, इसमें एक ही kind का monomer होता है, जैसे कि PVC हो गया, ethylene हो गया, polythene हो गया, यह आपका polyesterene हो गया, ठीक है, polyacrylonitrine हो गया, एक ही kind की इसमें monomer जूटते चल जा रहे हैं, जबकि co polymer में जो होते हैं बच्चों, वो जो होते हैं, जैसे कि आपका Buna S हो गया, आपका Buna N हो गया, आपका nylon 6-6 हो गया, यह समें क्या हैं, अलाज अलग काई के monomer होते हैं, जिसको हम लोग को polymer कहते हैं, इस टार्ट से लोग पॉलिथीन, PVC, टेफलान और homo polymers, वाइल SBR, यह इन्हीं, इस्टारिम, डाइन, रबर, नाइलान, बेकलाइट, टेरिलीन, एट्सेक्टरा और, और, प्रापरटी के इस पर करती है, कितना आप A मिला रहे हो, कितना B मिला रहे हो, यह है, यहां पर एक कॉश्चन दिया गया था, इसको भी हमने किया, किया, क्लासिफिकेशन बेस दान पॉलिमर आफ बालिकुलर फोर्सेस, मलिकुलर फोर्सेस के बेसिस पर हम उसकी टॉफनेस, इलास्टिसिटी और, और हमारी टेलसारी श्टरंद देखते हैं, जो कि जितना भी एप्लिकेशन करना होता है, हमको पॉलिमर का, वो इस पर बेस बेस्ट होता है, पॉलिमर बेस्ट फोर्स पर फोर्स ऑफ एट्रेक्शन कैसा है, और किस प्रकार से वह आपस में बॉन्ड किये हुए है, ठीक है बच्चों, इसके आगे का जो पार्ट होगा, वो नेक्स क्लास में हम करेंगे, नेक्स प्रास भी आपको इस तरह से मिल में दिपनेट्रों, टॉपिक अनमेंदर के लिए और उसाट्रों क्लास होगे विदियो बनाएंगा वरने टविए उप्चार्षिक अनिवसरी क्लास फिक आपको सब्सक्राइब लाएन लाएफ लाइफ बनाचे और लाइब दीड़ियो चाहिए, और में दोक्ते हैंगा, कि मुझे सर मुझे इस टॉपिक पर क्लास चाहिए ठीक है वेर भ्यार है मुच्चू थो कर थांक्यू वेरी मच्च